जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2024 के जिस एडमिट कार्ड का इंतजार था उसे अभी अभी Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में जारी कर दिया है। और मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को आपके ओरिजिनल एडमिट कार्ड को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके दिखाऊंगा कि उसे किस ढंग से डाउनलोड किया जाएगा और साथ ही साथ आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है वो किस ढंग का दिखता है, यानी कि उसमें फोटो कहां पर सटा हुआ है, सब्जेक्ट वगैरह कहां पर लिखा हुआ है और साथ ही साथ एग्जाम सेंटर वगैरह कहां पर पड़ा है या फिर लिखा हुआ है। मैं पूरे डिटेल से इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा, इसीलिए आप सभी छात्र हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो बच्चों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट से आपके ओरिजिनल एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते हैं। बच्चों, आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है उसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले गूगल के सर्च बार में जाना होगा, जो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। और यहाँ पर जाने के बाद W W W dot jac dot Jharkhand dot G O V dot in लिखने के बाद यहाँ पर सर्च करना है। और सर्च करने के बाद देखिए इस तरह से इंटरफेस खुल करके आता है, जहाँ पर Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया ब्लू कलर में। और इसको जब हम लोग क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से आपका इंटरफेस खुल करके आ जाता है, जो आपका Jharkhand एकेडमिक काउंसिल का ऑफिशियल वेबसाइट है। और बच्चों यहाँ पर आप लोग इस वेबसाइट में देख सकते हैं, सबसे ऊपर में लिखा हुआ है admit card class 10 and 12 2024 exam, यानी कि इस लिंक को जब क्लिक करेंगे तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो निकल करके आ जाएगा। और बच्चों इसको जब हम लोग क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से इंटरफेस खुल करके आता है, जहां पर हम लोग यहां पर देख सकते हैं सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2024 एडमिट कार्ड यहां लिखा हुआ, यानी कि क्लास 10 के छात्रों के एडमिट कार्ड का ये विंडो है। और वहीं पर देखिए ये क्लास 12 के छात्रों का, यानी कि क्लास 12 के साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के छात्रों के एडमिट कार्ड का विंडो है। तो दोस्तों अगर आप लोग क्लास 10 का है तो इसको क्लिक करना होगा, 12 का है तो इसको क्लिक करना होगा। और हम लोग चलिए सबसे पहले क्लास 10 के छात्रों के विंडो को क्लिक करते हैं और इन सभी छात्रों के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते हैं और देखते हैं कि इनका एडमिट कार्ड कैसा दिखता है। तो बच्चों जब इसको हम लोग क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जो है यूजर आईडी और पासवर्ड मांगेगा जो आपके प्रिंसिपल के पास है, यानी कि वही इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो बच्चों इसको जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से इंटरफेस खुल करके आता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि विद्यालय के सभी बच्चों का एडमिट कार्ड यहां पर दिया हुआ है। और यहां पर जाने के बाद यहां सेलेक्ट ऑल में क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद जो प्रिंट का ऑप्शन है इसको जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से जो है सभी छात्रों का जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाता है। बच्चों इसको चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो किस ढंग का दिखता है। सबसे पहले हम लोग क्लास 10 के छात्रों के एडमिट कार्ड को देखेंगे और इसके बाद क्लास 12 के छात्रों के एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड करके आप सभी छात्रों को दिखाएंगे।
तो बच्चों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये क्लास टेन के छात्रों का ओरिजिनल एडमिट कार्ड है, जिसमें सबसे ऊपर में आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है Jharkhand academic council Ranchi annual secondary examination 2024 admission card, यानी कि आप लोगों का जो बोर्ड एग्जाम 6 फरवरी से शुरू हो रहा है तो उसका एडमिट कार्ड है। इसका बच्चों आगे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर रोल कोड है, यहाँ पर रोल नंबर है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर है, यहाँ पर आपके स्कूल का नाम लिखा हुआ है, यहाँ पर आपका नाम लिखा रहेगा, यहाँ पर माता जी का नाम लिखा रहेगा, यहाँ पर पिताजी का नाम लिखा रहेगा। और इसके बाद दोस्तों जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि आपका जो एग्जाम सेंटर है वो कहाँ पर पड़ा है, तो आपका इस कॉलम में लिखा रहेगा, जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस बच्चे का लिखा हुआ है। और इसके बाद जो सब्जेक्ट है यानी कि किस तिथि को किस सब्जेक्ट का कितने बजे से एग्जाम है, तो आपका इस बॉक्स में लिखा हुआ है, जिसमें हम लोग देख सकते हैं हिंदी ए का एग्जाम आपका 19 फरवरी को है, इंग्लिश का 26 फरवरी को है, मैथ का 16 फरवरी को है, साइंस जो है 21 फरवरी को है, और सोशल साइंस का 12 फरवरी को है, और आईटीएस यानी कि वोकेशनल सब्जेक्ट का 6 फरवरी को है। तो इस तरह से यहाँ पर आपके सब्जेक्ट के बारे में दिया गया है। और इसमें जो और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है इस कॉलम में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है seal and signature of headmaster या प्रिंसिपल, यानी कि यहाँ पर आपके हेडमास्टर या प्रिंसिपल सिग्नेचर और मोहर करके ही आप सभी छात्रों को देंगे, तभी यह एडमिट कार्ड वैलिड होगा। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो इसमें जो और महत्वपूर्ण चीज है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है disclaimer, admission card downloaded from JAC website is for immediate information to the examinee, this cannot be treated on original document, original admission card will be issued by the council separately. यानी कि यह जो एडमिट कार्ड है सिर्फ आपको एग्जाम देने के लिए दिया गया है और आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है उसे Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जो है बहुत जल्द जारी करेगा, यानी कि जिसका प्रयोग आप लोग जो है भविष्य में नौकरी या फिर कॉलेज में एडमिशन के लिए कर सकते हैं। तो बच्चों ये यहाँ पर आपके लिए डिस्क्लेमर यानी कि सूचना दिया गया था। और इसके बाद बच्चों लोग आगे बढ़े तो आपके एग्जाम को रिलेटेड जो और आवश्यक सूचना यहाँ पर दिया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है अवश्य पढ़ें। और यहाँ पर लिखा हुआ है महत्वपूर्ण एवं आवश्यक निर्देश, जिसमें पहला निर्देश है कि परीक्षा की निर्धारित अवधि समाप्त होने तक परीक्षार्थी वीक्षक की अनुमति लिए बिना अपना स्थान छोड़कर परीक्षा कक्ष से बाहर नहीं जा सकते हैं। यानी कि आपका जो एग्जाम शुरू होगा तो जब तक समाप्त नहीं होगा तब तक अपने वीक्षक यानी कि इन्विजिलेटर से पूछे बिना आप लोग कल वहां से बाहर यानी कि अपने एग्जाम हॉल से बाहर नहीं निकल सकते हैं। इसके बाद बच्चों दूसरा जो दिया गया है कि कोई परीक्षार्थी जानबूझकर अपनी वास्तविक पहचान छिपाने के लिए विचार से अपनी प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका पर यदि गलत क्रमांक आदि अंकित करेंगे तो उन्हें परीक्षा से निकाल दिया जाएगा। इसके बाद बच्चों तीसरा पॉइंट में दिया गया कि यदि कोई परीक्षार्थी अपनी प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका में अनावश्यक, अनुचित अथवा अभद्र बातें अंकित करेंगे तो उन्हें परीक्षा से निष्कासित किया जाएगा और सूचना परिषद कार्यालय को भेज दी जाएगी।
इसका बच्चों चौथा में दिया गया कि परीक्षार्थी अपने साथ परीक्षा भवन में प्रवेश पत्र तथा लेखन सामग्री के अलावा कोई वस्तु नहीं ले जाएंगे, यानी कि मोबाइल वगैरह लेकर के नहीं घुसना है। इसका पांचवा पॉइंट में दिया गया कि ऊपर अंकित निर्देशों के उल्लंघन करने वाले परीक्षार्थी परीक्षा से निष्कासित कर दिए जाएंगे। इसका बच्चों छठा में दिया गया कि परीक्षार्थी को कुल पंद्रह मिनटों का अतिरिक्त समय प्रश्नों के अवलोकन के लिए दिया जाएगा। एक घंटा समय बीत जाने पर ही कोई परीक्षार्थी वीक्षक की अनुमति से परीक्षा कक्ष से बाहर शौच आदि के लिए जा सकेंगे और परीक्षा प्रारंभ होने के समय से आधा घंटा के बाद आने वाले परीक्षार्थी को परीक्षा में नहीं सम्मिलित किया जाएगा। यानी कि आप लोगों का जो समय है तीन घंटे का है और साथ ही साथ पंद्रह जो मिनट है आपको प्रश्न पत्र को देखने के लिए, पढ़ने के लिए दिया जाएगा। और आप लोगों को एक घंटा के पहले वहाँ एग्जाम हॉल से बाहर शौच यानी टॉयलेट वगैरह के लिए नहीं निकलने दिया जाएगा। और साथ ही साथ आप लोगों को जो अगर आधा घंटा लेट से विद्यालय पहुंचेंगे तो वहां पर आपको घुसने भी नहीं दिया जाएगा एग्जाम देने के लिए। तो आप लोगों को जो है परीक्षा शुरू होने से पहले ही एग्जाम हॉल में पहुंच जाना है। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो सातवां पॉइंट दिया गया कि किसी पाली की परीक्षा खत्म होने पर प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका वीक्षक को सौंप कर ही परीक्षार्थी बाहर जा सकेंगे और यदि वे अपने प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका डेस्क पर छोड़कर जाएंगे तो उनकी सुरक्षा का दायित्व उनका होगा तथा उसके लिए वीक्षक उत्तरदायी नहीं होंगे। इसका बच्चों आठवां में दिया गया कि यदि किसी परीक्षार्थी को किसी कारणवश वीक्षक से कुछ कहना या कुछ पूछना हो तो वे अपनी निर्धारित सीट पर खड़े हो जाएंगे और खड़े ही रहेंगे जब तक वीक्षक स्वयं उसके पास न पहुंच जाएं और किसी भी स्थिति में उन्हें वीक्षक को बुलाने अथवा उनका ध्यान आकृष्ट करने के लिए परीक्षा कक्ष में किसी प्रकार का शोर नहीं करना है। यानी कि कोई जरूरत होगा तो आप लोगों को अपने सीट पर खड़ा हो जाना है। इसके बाद इन्विजिलेटर आपके पास जाएंगे और पूछेंगे क्या समस्या है। इसके बाद आपके समस्या का समाधान किया जाएगा। आप लोगों को खड़ा होकर के हल्ला वगैरह नहीं करना है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो नौवां पॉइंट दिया गया कि प्रवेश पत्र में अंकित क्रमांक के अनुसार परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थियों के बैठने के लिए सीट आवंटित रहेगी, जहां उनका क्रमांक अंकित रहेगा और इसी व्यवस्था के अनुसार उन्हें परीक्षा कक्ष में अपना स्थान ग्रहण करना है। यानी कि आपका जो टेबल होगा, बेंच डेस्क होगा, तो वहां पर आपका रोल नंबर लिखा रहेगा, वहीं पर आप लोगों को बैठना है, दूसरे के सीट में नहीं बैठना है। इसके बाद बच्चों दसवां पॉइंट दिया गया कि परीक्षा कक्ष में एक दूसरे से मदद लेने या देने अथवा किसी प्रकार का कदाचार अपनाने के अपराध में पकड़े गए परीक्षार्थी को परीक्षा अधिनियम के अनुरूप परीक्षा से निष्कासित कर दिए जाएंगे और परीक्षा अवधि में परीक्षार्थियों का एक दूसरे से बातचीत करना सर्वत्र वर्जित है।
तो बच्चों इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर सीरियल नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 पूरा देख लिया कि आप लोगों के लिए जो निर्देश दिया गया वो क्या है। आप लोग बच्चों इसको जो है स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं और इसको एक बार फिर से पढ़ सकते हैं कि आपके लिए क्या निर्देश दिया गया है। इसके बाद बच्चों इस वीडियो के बाद आप जितने भी क्लास 12 के छात्र हैं तो आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है उसे भी डाउनलोड करके आप लोगों को दूसरे वीडियो में बताऊंगा। और बच्चों आप लोगों का जो आगे जो पढ़ाई है तो आपका वीवीए ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को इस यूट्यूब चैनल में एक दो दिनों के अंदर से अपलोड करना शुरू कर दूंगा, जिसमें बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसीलिए बच्चों आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो बच्चों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand, thank you, best of luck, धन्यवाद। बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे ढंग से लिखिए और सभी फर्स्ट डिवीजन से भी अधिक अंकों से पास होइए। धन्यवाद।